दोस्तों, आप सभी का फिर से मैं स्वागत करता हूं अपने चैनल lts में। आज हम बात करेंगे एथेनॉल ब्लेंडिंग पेट्रोल के बारे में, जिससे संबंधित जो चीनी मिल्स की कई कंपनियां, करीब शुगर मिल्स अगर देखा जाए तो आठ नौ कंपनियों का हम चुनाव करेंगे। उन कंपनियों के स्टॉक प्राइस भी देखेंगे और उन कंपनियों की वेबसाइट पर भी एक नज़र में विजिट करेंगे ताकि आपको पूर्णतया अनुमान हो जाए कि कौन कंपनियां हैं। साथ ही साथ गवर्नमेंट क्या चाह रही है और गवर्नमेंट का मकसद क्या है उस पर भी हम चर्चा कर लेंगे। तो आइए समझते हैं कि एथेनॉल भी कैसे बनता है, वो हम दो लाइन में आपको बताएंगे। तो सबसे पहले यहाँ पे गवर्नमेंट ने क्या कहा है, जो यहाँ पे पीयूष गोयल साहब हैं उनका स्टेटमेंट था। पीयूष गोयल साहब ने कहा कि 2023-24 तक एथेनॉल ब्लेंडिंग का टारगेट 20% रखा है 23-24 तक, जबकि पहले था 2030 तक, तो इन्होंने घटा दिया पाँच वर्ष। हालांकि लंबी अवधि में सरकार का लक्ष्य हंड्रेड फीसदी एथेनॉल पर गाड़ी चलाने का है, ठीक है। और नीचे आ जाते हैं, यहाँ पे रिन्यूएबल एनर्जी के बारे में तो गवर्नमेंट ने अपना पॉइंट ऑफ व्यू रखा ही है, लेकिन हम रिन्यूएबल एनर्जी के बारे में नहीं आज बात कर रहे हैं, आज हम एथेनॉल से संबंधित कंपनियों के बारे में चर्चा कर रहे हैं। इन्होंने आगे कहा कि हम ऐसी टेक्नोलॉजी डेवलप करेंगे जिसकी मदद से पेट्रोल की जगह हंड्रेड फीसदी एथेनॉल से ही गाड़ियाँ चलेंगी। दरअसल होता क्या है, एथेनॉल क्या है मैं आपको बता दूं। शुगर से एथेनॉल बनता है, उनमें गन्ना आता है, गन्ना से रस निकाला जाता है, फिर उसके बाद जो वो अपशिष्ट बचता है उसको पहले क्या किया जाता था, वेस्ट कर देते थे या एथेनॉल बनाते थे, क्योंकि उसमें भी शुगर रह जाता है। तो उसको प्रोसेस करके, या फिर अगर आप गन्ना के अलावा अगर आप देखें जो पराली हो गया, जैसे पराली का मुद्दा काफ़ी छाया रहा है, पराली अगर जलाते हैं किसान तो पोल्यूशन बढ़ता है, तो इस वजह से सरकार उनको अब खरीदेगी और उनसे जो है एथेनॉल का निर्माण करेगी, चाहे वो गेहूं का हो चाहे पुआल का हो। इस तरीके से एथेनॉल बनाने के लिए क्या होता है कि बहुत सारी चीज़ों की आवश्यकता अलग-अलग चीज़ों से बन जाता है, सड़े गले फलों से, अनाज से, इस तरीके से खमीर होता है उसको उसमें डालते हैं और जो उसके अंदर ग्लूकोज होता है यानी शुगर होता है उसको वो एथेनॉल में तब्दील कर देता है। फिर उसको एक प्रोसेस करते हैं, उसको एक्सट्रैक्ट करते हैं। एक्सट्रैक्ट करने के बाद जो फ्रैक्शंस में अलग-अलग निकलता है। तो अभी गवर्नमेंट क्या कर रही है कि गवर्नमेंट जो है पेट्रोल के साथ-साथ एथेनॉल भी मिलाती जा रही है, लेकिन जो गाड़ियों का जो हंड्रेड परसेंट जो टेक्नोलॉजी है वो अभी पेट्रोल की है। तो धीरे-धीरे परसेंटेज बढ़ाते जा रहे हैं, पेट्रोल को घटाते जा रहे हैं, एथेनॉल को ज़्यादा बढ़ाते जा रहे हैं। इस वजह से ऐसी टेक्नोलॉजी भविष्य में हो जाएगी कि हंड्रेड परसेंट एथेनॉल से गाड़ियाँ चलेंगी, ऐसा यहाँ पे गवर्नमेंट ने कहा है। हंड्रेड परसेंट गाड़ियाँ एथेनॉल से चलेंगी तो एथेनॉल की अच्छी खासी डिमांड होगी। तो इससे क्या होगा, गवर्नमेंट का कई मकसद जो है इसमें सध जाता है। एक तो किसानों की आय होगी। जो चीनी मिल्स थी, जो शुगर फैक्ट्रीज थी, वो तीन सौ पैंसठ दिन फंक्शंस नहीं होती थी। जो हम क्रूड ऑयल जो है आयात करते हैं उसमें हमारा बहुत ज़्यादा पैसा बाहर चला जाता है। तो इस तरीके से दोस्तों हम शुरुआत करते हैं, क्रमशः वन बाय वन स्टॉक के बारे में हम चर्चा करेंगे। उससे पहले दोस्तों अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर कर लीजिएगा। Telegram चैनल भी आप हमारा सब्सक्राइब कर सकते हैं, हमने जो है डिस्क्रिप्शन में लिंक उसका दे दिया है, क्योंकि बहुत सारे लोगों को यूट्यूब की नोटिफिकेशंस नहीं मिलते तो हम वहाँ भी वीडियो डाल देते हैं। यहाँ पे श्री रेणुका शुगर्स लिमिटेड अगर आप देखेंगे चौंतीस रुपये पचासी पैसे की प्राइस पे जो है यहाँ ट्रेड हो रहा है।
आज इसमें तेज़ी है 4.97 परसेंट की। तो यहाँ पे अगर एक साल में हम देखते हैं, एक साल में देखेंगे तो 270 परसेंट के रिटर्न दिखाई दे रहे हैं। एक स्मॉल कैप की कंपनी सात हज़ार करोड़ की market कैप है इसकी। अगर पी रेशियो पीबी रेशियो देखते हैं तो नेगेटिव में है। अभी हम देख लेंगे फाइनेंशियल्स किस प्रकार के हैं, जबकि सेक्टर का पी है 46 का और सेक्टर का प्राइस टू बुक है 8 पॉइंट। फाइनेंशियल्स अगर आप देखते हैं ट्रेंड तो अब बहुत कुछ खास नहीं है। 2017-18 में यहाँ पे लॉस दिखाया है यहाँ पे नेगेटिव में, और 2020 में हालांकि प्रॉफिट अच्छा खासा निकल के आया है और 21 में अगेन यहाँ पे जो है लॉस शो किया है। सेल्स भी अगर देखें तो किसी वर्ष ज़्यादा है, किसी वर्ष बहुत कम है। तो इस तरीके से जो इनका व्यवसाय है चीनी मिल्स का, अगर आप देखेंगे एक साइक्लिकल होता है, लेकिन अब मुझे लगता है कि इन कंपनियों के अच्छे दिन आ गए हैं, क्योंकि अब फुल फ्लेज में ये कंपनियां चलती रहेंगी, क्योंकि एथेनॉल की जिस प्रकार से डिमांड होती रहेगी उस प्रकार से जो है इन कंपनियां फलती फूलती रहेंगी। अगर हम प्रमोटर की स्थिति देखते हैं तो प्रमोटर्स के पास 62.48 परसेंट की होल्डिंग है और क्वार्टर वन में अगर आप देखें म्यूचुअल फंड्स ने ज़बरदस्त एंट्री ली हुई है 0.39 परसेंट की, और जो अदर डी I Is हैं उसमें 13.32 परसेंट है। एफ I Is भी इसमें यहाँ पे एंटर कर चुके हैं। एफ I Is की स्थिति देखते हैं, हालांकि लगातार घटते जा रहे हैं। और रिटेल निवेशक हैं, रिटेल एंड अदर्स पार्टीज़ हैं 23.34 परसेंट। कोई भी शेयर गिरवी नहीं, चलिए अच्छी बात है इस कंपनी के लिए। देखा जाए तो लीडर है एथेनॉल बनाने में, काफ़ी बड़ी कैपेसिटी है इनके पास। इस तरीके से अगर आप देखेंगे तो शुगर हो गया, एथेनॉल हो गया, ये प्रोड्यूस करते हैं। दूसरा स्टॉक हमने चुना यहाँ पे ई I D Parry, चार सौ बाईस रुपये की प्राइस पे ट्रेड हो रहा है। अगर हम एक साल का इनका देखते हैं तो एक साल में 41 परसेंट के रिटर्न दिखाई दे रहे हैं। एक स्मॉल कैप की कंपनी सात हज़ार तीन सौ सड़सठ करोड़ की, पी रेशियो इसका 16 का, प्राइस टू बुक रेशियो 1.41 का। और यहाँ पे जो इस साइट के एनालिस्ट हैं उन्होंने अपना 100 परसेंट जो है अनुमोदन दिया है कि investor can buy this stock, but ये इनका कहना है, आपको अपने हिसाब से रिसर्च करनी पड़ेगी। इस कंपनी के अगर हम फाइनेंशियल्स देखते हैं तो 18, 19, 20 और 21 में अगर आप ये हिस्टोग्राम देखेंगे तो साल दर साल इंक्रीजमेंट है और इसी तरीके से प्रॉफिट में भी बढ़ोतरी, हालांकि 2020 से 2021 में मामूली सी गिरावट है प्रॉफिट में, परंतु सेल्स में जो है बढ़ोतरी देखी जा रही है। प्रमोटर्स के पास 44.74 परसेंट की होल्डिंग है और इसमें म्यूचुअल फंड्स 1.98 परसेंट हैं। एफ I Is भी अच्छे खासे हैं, 8.90 परसेंट है। रिटेल एंड अदर्स पार्टी जो है 44 परसेंट है। मामूली से शेयर्स यहाँ पे गिरवी हैं 0.01 परसेंट, जो कि इग्नोर किया जा सकता है। वो current price is less than the intrinsic value और एंट्री पॉइंट भी ठीक है और किसी प्रकार का जोखिम नहीं है। ई I D Parry के आप प्रोडक्ट्स देख सकते हैं, इस प्रकार से सैनिटाइजर्स हो गए, शुगर्स हो गए, एथेनॉल हो गए, ये सारी कंपनियां जो है इस चीज़ में लग गई हैं। Triveni engineering and industries limited अगर हम देखते हैं तो एक वर्ष में अगर हम सबसे पहले रिटर्न देख लें दो सौ चवालीस प्रतिशत रिटर्न दे चुका है एक वर्ष में। आज चल रहा 196 का, इसमें भी आज तेज़ी देखी जा रही है 2.62 परसेंट।
और स्मॉल कैप की कंपनी चार हज़ार छः सौ उन्नीस करोड़ की market कैप है। इसकी प्राइस टू अर्निंग रेशियो देखते हैं फिफ्टीन का है। पीबी रेशियो है थ्री पॉइंट फोर फाइव का। अगर यहाँ पे देखें इंट्रिंसिक वैल्यू तो current price is less than the intrinsic value. Red flags found ASM list में यहाँ पे डाला हुआ है क्योंकि इतनी ज़्यादा ये कंपनी भागी है और एनालिस्ट भी यहाँ पे सजेस्ट कर रहे हैं। अगर हम फाइनेंशियल ट्रेंड देखते हैं तो 2018, 19, 20 और 21 में तो प्रॉफिट अच्छा खासा निकल के आया, तो ओवरऑल ठीक ही लग रहा है। मतलब प्रत्येक वर्ष रेवेन्यू भी आ रहा है और प्रॉफिट भी निकल के आ रहा है। कुछ वर्षों में झटका देखा जा सकता है, जैसे 2020 और 21 में मामूली सी यहाँ पे गिरावट है 2021 में, तो कोविड नाइन्टीन की वजह से समझ सकते हैं। परंतु ये कंपनी बहुत ही विशालकाय कंपनी है। अगर आप इनके बिजनेस में जाते हैं तो agri, alcohol, power transmission, water solutions, defence, Triveni turbines, high purity water solution हो गया, टर्बाइंस में है, रिन्यूएबल एनर्जीज में भी हैं। तो ये कंपनियां सारी जो है इन्वॉल्व हैं सारे बिजनेसेस में। त्रिवेणी इंजीनियरिंग बेहतरीन कंपनी लग रही है। धामपुर शुगर मिल्स लिमिटेड तीन सौ छाछठ रुपये की प्राइस पे ट्रेड हो रहा है। इसमें आज तेज़ी है डेढ़ परसेंट के आसपास। और एक स्मॉल कैप की कंपनी है, तेईस सौ सत्तानवे करोड़ की इसकी market कैप है। एक वर्ष में इसने एक सौ अस्सी परसेंट के आसपास के रिटर्न बना के दिए हैं। अगर पी रेशियो देखते हैं टेन पॉइंट फोर सिक्स का है, प्राइस टू बुक रेशियो one point seven six का, intrinsic value current price is less than the intrinsic value. और यहाँ भी एस एम लिस्ट में ये कंपनी है। टॉप लाइन बॉटम लाइन देखते हैं तो सेल्स किसी वर्ष अच्छी रही, किसी वर्ष थोड़ा सा डाउन रही, परंतु प्रत्येक वर्ष जो है मुनाफा और सेल्स रेवेन्यू निकल के आ रहा है। अब आने वाले समय में हो सकता है ये कंपनियां ज़्यादा मुनाफा या इनकी सेल्स ज़्यादा अच्छी हो सके। Sugar, power, ethanol, alcohol, industrial gases, bio fertiliser, इन सारे प्रोडक्ट्स में ये इन्वॉल्व है। अगला स्टॉक है बलरामपुर चीनी मिल्स लिमिटेड। इसका स्टॉक प्राइस है तीन सौ अड़तालीस रुपये। एक वर्ष में इसने एक सौ चौहत्तर प्रतिशत रिटर्न दिए हैं और सात हज़ार दो सौ बावन करोड़ की इसकी market कैप है। पी रेशियो फिफ्टीन का, पीबी रेशियो है तीन का और यहाँ पे भी एनालिस्ट हंड्रेड परसेंट अपना अनुमोदन दिया है। अगर हम फाइनेंशियल ट्रेंड देखते हैं तो 2018, 19, 20 और 21 में तो वही जो सबके साथ लग रहा है कि सेल्स भी सेल्स भी अच्छी खासी बढ़ रही है धीरे धीरे। अगर देखें प्रॉफिट भी अच्छा खासा था। 2020 और 21 में थोड़ा सा झटका मामूली सा लगा है, परंतु कंपनी जो है अनवरत सेल्स और प्रॉफिट निकाल के कामयाब हो रही है। बलरामपुर चीनी मिल्स के अगर हम प्रोडक्ट्स में जाते हैं तो शुगर, मोलासेस, अल्कोहल, एथेनॉल, तो ये कंपनी भी जो है पावर में भी है, एथेनॉल भी बनाती है, अल्कोहल भी, शुगर भी, इन सारी चीज़ों में इन्वॉल्व है। अगला स्टॉक है मवाना शुगर्स लिमिटेड। मवाना शुगर्स का जो स्टॉक प्राइस है एक सौ पाँच रुपये के प्राइस पे ट्रेड हो रहा है। आज इसमें तेज़ी अच्छी खासी four point nine seven percent की। इसकी जो market कैप है तीन सौ तिरानवे करोड़ की है, एक माइक्रो कैप कह सकते हैं आप। और पी रेशियो इसका फाइव पॉइंट थ्री एट का, पीबी रेशियो वन पॉइंट थ्री थ्री का। डिफ़ॉल्ट प्रोबेबिलिटी ऑफकोर्स इतनी छोटी कंपनी है और इतनी तेज़ी से भाग रही है और डिविडेंड रिटर्न भी अच्छा डिविडेंड भी पे करती है, एंट्री पॉइंट भी ठीक है, नो रेड फ्लैग्स। अगर यहाँ पे फाइनेंशियल ट्रेंड में हम देखते हैं तो 2018 में ठीक था, अगर 2019 में देखते हैं तो सेल्स हुई, मुनाफा भी निकल के आया। 2020 में जाहिर सी बात है सेल्स तो अच्छी हुई, रेवेन्यू अच्छा रहा, बट प्रॉफिट निकालने में प्रॉफिट निकल के नहीं आया। और 2021 में अगेन यहाँ पे जो है सेल्स भी अच्छी खासी हुई पिछले कई वर्षों के मुकाबले, प्रॉफिट भी अच्छा खासा निकल के आया है। प्रमोटर्स की अगर होल्डिंग देखते हैं तो यहाँ पे यहाँ पे 63.49% की जो है शेयर होल्डिंग है। और अगर देखें इसमें से जो प्लेस शेयर्स हैं जो गिरवी रखे हुए हैं 2.56%, जो कि थोड़ा सा कम ही रेशियो है, परंतु गिरवी तो गिरवी है। और इसमें डी I Is entry कर चुके हैं 1.55%, म्यूचुअल फंड्स भी बहुत मामूली से हैं, एफ I Is नहीं है, रिटेल एंड अदर्स पार्टीज जो है इसमें है 34.92%। मार्च तक के आंकड़ों में हो सकता है स्थिति कुछ चेंज हो गई हो क्वार्टर वन में। Awadh sugar and energy limited अगर हम देखते हैं चार सौ छियानवे रुपये की प्राइस पे, इसमें भी पाँच परसेंट की आज तेज़ी देखी गई। अरे शुगर के स्टॉक्स में आज तेज़ी तेज़ी दिखाई दे रही है। तो यहाँ पे देखते हैं स्मॉल कैप की कंपनी 945 करोड़ की जो market कैप है, पी रेशियो है 12 का, पीबी रेशियो 1.60 का। रेवेन्यू एंड प्रॉफिट देखते हैं तो यहाँ पे 2018 में भी अच्छा खासा था, सेल्स कम हुई लेकिन मुनाफा अच्छा खासा निकल के आया। दो हज़ार उन दो हज़ार बीस में भी सेल्स अच्छी रही और प्रॉफिट थोड़ा कम निकल गया है पिछले वर्ष के मुकाबले, लेकिन 2021 में भी सेल्स अच्छी खासी बढ़ी और मुनाफा भी अच्छा खासा निकल के आया है, परंतु पिछले वर्ष के मुकाबले थोड़ा सा कम है। जो प्रमोटर्स के पास होल्डिंग है 60.35% की होल्डिंग है, लेकिन उसमें से यहाँ पे गिरवी रखे हुए हैं, यहाँ पे 14.39% की शेयर होल्डिंग थोड़ा सा गिरवी रखे हुए हैं। म्यूचुअल फंड्स मामूली से हैं 0.01%, डी I I इसमें से 0.03% है मामूली से, एफ I S बिल्कुल भी नहीं है। रिटेल में छोटी बड़ी पार्टियाँ हर प्रकार की हैं 39.33%। अगर अवध शुगर एंड एनर्जी देखते हैं तो K K Birla group of sugar companies है। We manufacture the following three main categories of product: sugar, industrial alcohol, ethanol, rectified spirits, power. तो ये इन चीज़ों में इन्वॉल्व है। यहाँ पे देखिए प्राज इंडस्ट्री अगर हम देखें बहुत चर्चित स्टॉक है, एक वर्ष में करीब चार सौ बासठ प्रतिशत के रिटर्न दिए हैं। 377 का जो स्टॉक प्राइस चल रहा है आज भी इसमें करीब साढ़े तीन परसेंट से ज़्यादा की तेज़ी है। और स्मॉल कैप कंपनी 6,680 करोड़ की इसकी market कैप है। कंस्ट्रक्शन एंड इंजीनियरिंग, दरअसल प्राज इंडस्ट्री की वेबसाइट पर अभी हम चलेंगे, एक नज़र डालेंगे। पी रेशियो 82 का, पीबी रेशियो 9 का, और यहाँ पे एनालिस्ट ने अपनी 100% अपना वोट दिया है कि people can consider this stock. अगर सेल्स एंड प्रॉफिट देखते हैं तो प्रत्येक वर्ष जो है सेल्स बढ़ती हुई नज़र आ रही है 20 को छोड़ के, और 2019-20, 2018, 19, 20 और 21 में चार वर्षों में जो है प्रॉफिट भी अच्छा खासा निकल के आ रहा है प्रत्येक वर्ष। प्रमोटर्स के पास होल्डिंग तो कम है, 32.91% की होल्डिंग है, लेकिन इसमें अच्छे खासे जो है म्यूचुअल फंड्स हैं 14.73%, डी I S इसमें मामूली से हैं, एफ I S में अच्छे खासे हैं 11.62% के एफ I Is हैं, रिटेल एंड अदर्स पार्टीज़ भी 40% के आसपास हैं। तो इस कंपनी ने अच्छे खासे रिटर्न भी बना के दिए हैं। प्राज इंडस्ट्रीज़ अगर हम देखते हैं यहाँ पे एक लाइन में अगर मैं इस कंपनी के बारे में बताऊँ, लीडर इन प्रोसेस सॉल्यूशंस। दरअसल जो कंपनी है, कैसा होता है कि जो भी शुगर की या जो भी एथेनॉल कंपनी बनाने वाली है उनको सारा सोल्यूशन ये प्रोवाइड करती हैं, मशीनरी से लेके इंजीनियरिंग से लेके, सिर्फ भारतवर्ष ही नहीं दुनिया भर के around 80% of ethanol produced globally is used as vehicular fuel, with increasing demand for the cleaner fuels and an attempt to reduce independence on crude oil. More than 60 countries in the world are at different stages of ethanol blending mandate. Praj has carved a unique position in the world of ethanol technology by virtue of its expertise which cuts across a variety of sugar to starch based feedstock. तो इस तरीके से अगर हम देखते हैं ये कंपनी करीब 75 कंट्रीज़ में जो है इसकी प्रेजेंस है। इस वजह से इस कंपनी की अचानक बहुत डिमांड बढ़ी। With a humble beginning as a supplier of ethanol plants, today Praj is a globally leading company with a banquet of sustainable solution for bioenergy, high purity water, critical process equipment, breweries and industrial water, industrial waste water treatment. अगला स्टॉक है और लास्ट स्टॉक है आंध्रा शुगर्स। पाँच सौ अट्ठावन रुपये की प्राइस पे ट्रेड हो रहा है। इसमें भी आज तेज़ी है 2% ज़्यादा की। अगर जो प्राइस टू अर्निंग रेशियो हम देखते हैं 10.99 का है, प्राइस टू बुक रेशियो 1.20 का है। एक वर्ष में इसने करीब आपको 81% से ज़्यादा के रिटर्न बना के दिए हैं। स्मॉल कैप की कंपनी है, चौदह सौ तिरासी करोड़ की इसकी market कैप है। और अगर हम इसका फाइनेंशियल ट्रेंड देखते हैं 2018, 19, 20 और 21 में देखेंगे तो लगातार 2020 तक तो बढ़ोतरी रही प्रॉफिट में, सेल्स में। 2021 में भी रेवेन्यू बढ़ा लेकिन प्रॉफिट में मामूली सी गिरावट है। जो टोटल प्रमोटर्स की होल्डिंग है आंध्रा शुगर्स की 47.03% है। म्यूचुअल फंड्स मामूली से हैं, डी I S भी इसमें मामूली से हैं, एफ I S बिल्कुल भी नहीं है। रिटेल एंड अदर पार्टीज़ हैं 51% के आसपास। अब इन नौ कंपनियों में बताने का मकसद सिर्फ मेरा इतना ही था कि आप भी अपने नज़र में रखिए, अपने राडार में रखिए, एक लिस्ट बनाइए। अगर आपको लगता है कि जिस प्रकार से गवर्नमेंट चाह रही है कि हमारे जो क्रूड ऑयल पे निर्भरता है वो कम हो, क्योंकि अभी हम देखें 85% के आसपास जो है इंपोर्ट करते हैं, आयात करते हैं, तो एक तरीके का बायोफ्यूल इन कंपनियों को बना के देना है, इन कंपनियों का प्रॉफिट भी अच्छा खासा होगा और कंपनियां 365 दिन फंक्शन भी कर सकेंगी। कंपनियां चुनना अब आपके हाथ में है, नज़र रखिए।
समय समय पर जो कंपनी ठीक लगे, जो आपको वैल्यूएशन वाइज सही लगे, फंडामेंटल वाइज अच्छी लगे और डाइवर्सिफाई हो जो कंपनी, मान लीजिए वाटर सॉल्यूशंस में है, मान लीजिए एनर्जी में है, एथेनॉल भी बनाती हैं, अल्कोहल भी बनाती हैं, चीनी भी बनाती हैं, ऐसी कंपनियों पे फोकस रख के अपने हिसाब से आप कंपनियों का चुनाव कर सकते हैं। समय समय पे अपडेट करते रहेंगे इन कंपनियों के बारे में। बहुत बहुत धन्यवाद।